गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं प्रियंका सिंह आपका Exam Master में हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो रोजाना जितने भी बायोलॉजी TGT PGT के बच्चे हैं उनको आज जो है संडे 12 बजे की क्लास का इंतजार रहता है। क्यों? क्योंकि वो प्रैक्टिस करते हैं आज के जो है दिन। और एक चीज़ और है, एक इन्फॉर्मेशन आपको दे देते हैं कि अब आपकी बायो की जो TGT PGT की जो प्रैक्टिस सेशन है वो लगभग प्रतिदिन होगी जो है आपकी ट्यूसडे से, ट्यूसडे से प्रतिदिन होगी और समय सारणी आपको मिल जाएगी। और डेली जब तक आपकी TGT PGT LT का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक आपकी बायोलॉजी की क्लास डेली जो है प्रैक्टिस सेशन रहेगा, है ना। और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज जो टॉपिक थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि photosynthesis, जो कि काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका photosynthesis, तो यहाँ से आपके टॉप 60 क्वेश्चंस को आज हम लोग सॉल्व करेंगे कि वो 60 प्रश्न, और वो भी बहुत महत्वपूर्ण, बेसिक से लेकर टॉप तक के ये जो है कॉन्सेप्ट्स करेंगे हम लोग। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास आपकी। और जो है चलिए ये रहा आपका जो है पहला प्रश्न, और ये हम इसको तुरंत कर दें। Oxygen which is liberated during photosynthesis come from. पहला question, oxygen which is liberated during photosynthesis come from. प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो ऑक्सीजन मुक्त होती है वो कहां से होती है? यानी हमें लगता है थोड़ा जूम कर देना चाहिए, है ना। ये देखिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है ना। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि photosynthesis जब होता है, आप सभी जानते हो, बचपन से आपने पढ़ा है कि जो ये photosynthesis यानी कि जो प्रकाश संश्लेषण है ना, ये क्या है? एक तरीके से पौधों का खाना बनाने का, यानी कि आपका light reaction change into chemical reaction, यानी कि इसमें लाइट एनर्जी जो होता है प्रकाशीय ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में बदलता है, ठीक, ये शुरू से आपने देखा है। तो इसमें क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड और पानी की उपस्थिति में क्या बनता है, तो आपका क्लोरोफिल और सनलाइट की उपस्थिति में ग्लूकोज का निर्माण होता है, है ना, ग्लूकोज। तो सबसे बड़ी बात कि जो बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन होता है वो कहाँ से आता है, ठीक है, कहाँ से आता है बाई प्रोडक्ट जो ऑक्सीजन होता है वो कहाँ से आता है? तो देखिए जो लाइट रिएक्शन लाइट रिएक्शन यानी कि जो प्रकाशीय अभिक्रिया होती है उसको क्यों प्रकाशीय? देखिए एक रिएक्शन दो तरह का होता है, एक लाइट रिएक्शन और एक डार्क रिएक्शन। तो जो लाइट रिएक्शन होता है इसमें डायरेक्टली जो पिगमेंट होता है वो प्रकाश पर निर्भर करता है। और आप सभी जानते हो कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर ग्रेना के थैलेक्वाइड स्ट्रक्चर्स होते हैं, उसी पर एक मेम्ब्रेन होती है थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन, और वहीं पर, वहीं पर पिगमेंट पाए जाते हैं। और वो कैसे पिगमेंट? तो पौधे यानी कि क्लोरोप्लास्ट के भीतर चार प्रकार के पिगमेंट होते हैं, एक क्लोरो, क्लोरोफिल ए, एक दूसरा क्लोरोफिल बी, एक तीसरा जेनेथोफिल, चौथा क्या होता है कैरोटीन। ये चार प्रकार के वर्णक होते हैं यानी कि पिगमेंट होते हैं। तो लाइट रिएक्शन में यही पिगमेंट क्या करते हैं, पिगमेंट में ही पानी की उपस्थिति में जब NADP प्लस, पानी की उपस्थिति में NADP प्लस जो कि मिल जाता है तब ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है, ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है। तो सीधे सीधे कहोगे कि वाटर के ब्रेक डाउन होने से, वाटर के टूटने से ही जो ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है, पानी के टूटने से ही ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है। तो यानी कि B is the right answer. अगला प्रश्न समझ में आ रहा है, in which following process the light energy is converted into chemical energy. बताइए ऐसा कौन सा प्रोसेस होता है जिनमें जो लाइट एनर्जी है वो केमिकल एनर्जी में बदल जाती है? फटाफट बताइए कौन सा होता है जिसमें लाइट एनर्जी केमिकल। तो देखिए सूर्य के प्रकाश में ही जो पानी होता है उसमें क्या होता है, फोटोलाइसिस होता है, यानी कि पानी का ब्रेकडाउन। और पानी का ब्रेकडाउन होता है तो ऑक्सीजन बनता है, और फिर समझ सकते हो कि ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट में होता है। और जब पानी टूटता है तो NADP प्लस के साथ H मिल जाता है, तो NADPH बनता है, और यही NADPH कार्बन डाइऑक्साइड को रिडक्शन करा देता है, जिससे कि ग्लूकोज का निर्माण होता है, यानी कि एक रसायन का निर्माण होता है। और ये किसमें होता है, photosynthesis में होता है। किसमें होता है, photosynthesis में होता है। ऐसे प्रश्न पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। अगला प्रश्न, during photosynthesis the oxygen in glucose comes from, यानी कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो ग्लूकोज बनता है वो कहां से बनता है? आप देखो मेरी बात, पांच मिनट में आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी। आप सभी जानते हो कि पत्तियों में मीजोफिल होता है, मीजोफिल सेल होता है, उन मीजोफिल सेल में आपका क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर ये है, है ना, क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर ये है जो कि डबल मेम्ब्रेन की होती है, यानी कि आउटर मेम्ब्रेन और इनर, बाहरी झिल्ली और जो है आंतरिक झिल्ली। इन्हीं में ये क्या होता है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन होता है, ठीक है। इन्हीं में क्या होता है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन होता है, ठीक। ये थैलेक्वाइड, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन होगा ऊपर, ये एक तरीके से थैलेक्वाइड स्ट्रक्चर है, ऊपर वाला हिस्सा थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन कहता है जो ग्रेनम से बना होता है, ठीक। ये अंदरूनी लिक्विड भाग होता है, अंदरूनी क्या होता है, लिक्विड भाग होता है जो कि स्ट्रोमा कहलाता है, स्ट्रोमा कहलाता है। हमेशा जो डार्क रिएक्शन में ही, हमेशा देखिए लाइट रिएक्शन में, लाइट रिएक्शन में हमेशा बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बनता है, ठीक है। और डार्क रिएक्शन में जो बाई प्रोडक्ट होता है वो ग्लूकोज बनता है, ठीक है, ग्लूकोज। तो हमेशा जो आपका थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन पर जब वाटर का ब्रेकडाउन होगा तो इसका जो H प्लस होगा वो किसके साथ जुड़ जाएगा, NADP प्लस के साथ जुड़ जाएगा और प्लस आपका ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बन जाएगा। और ये जब मिलने के बाद NADPH बना देगा और यही NADPH कहाँ पहुंच जाएगा, स्ट्रोमा में, स्ट्रोमा में। और स्ट्रोमा में पाए जाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तब जो NADPH होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल करके ग्लूकोज का निर्माण कर देगा, ग्लूकोज का। यानी कह सकते हो कि जो ये ग्लूकोज आया है ना, वो कहाँ से आया है, कार्बन डाइऑक्साइड से आया है। यानी कि NADPH ने कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन करा दिया है, जिसकी वजह से यह ग्लूकोज का निर्माण हुआ है, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलिए चलिए, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, आप लोग बहुत उम्दा और एकदम बेहतरीन स्टूडेंट्स हैं। The law of limiting factor for photosynthesis was given by, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछा है कि जो law of limiting factor, limiting factor का मतलब प्रकाश संश्लेषण के लिए सीमित कारक का नियम किसने दिया था? प्रकाश संश्लेषण के लिए सीमित कारक का नियम किसने दिया था? सीमित कारक का मतलब ऐसे फैक्टर, जैसे आप खुद ही जानते हो कि प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण के कुछ क्या होते हैं, कारक होते हैं, कारक होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करते हैं, है ना, अफेक्ट डालते हैं, यानी ऐसे फैक्टर होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि लाइट, लाइट अगर घना कोहरा हो गया, लाइट नहीं आई तो क्या photosynthesis होगा? नहीं होगा। क्या अगर कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन पौधों के अंदर कम हो गया तो क्या photosynthesis होगा? नहीं होगा। यही तो है कि जब प्रकाश संश्लेषण को ऐसे कारक जो सीमित कर दें, यही होता है आपका लिमिटिंग फैक्टर फॉर photosynthesis. और इसको दिया था आपके ब्लैक मैन, काले मैन, भाई अब ब्लैक मैन दिया है, यानी कि सीधे सीधे ये चौथा क्वेश्चन। तो हम आपको पूरा बेसिक से लेके पूरे 200 प्रश्न हम photosynthesis पे, मेरी क्लास की खासियत यही है, जो टॉपिक पढ़ो उसमें कम से कम 100 से 200 प्रश्न कर लो कि कभी कोई दिक्कत ना आए। अगर आप हमसे जुड़े हो तो भी, नहीं जुड़े हो तो भी, हम आपको यही बात बताना चाहेंगे कि टेक्स्ट बुक को अभी किनारे रखिए। जो टीचर ये सलाह दे रहे हैं कि टेक्स्ट बुक, समय नहीं है टेक्स्ट बुक का, कॉन्सेप्ट समझिए और सीधे सिर्फ और सिर्फ जितना क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं किसी एक टॉपिक पे 400 500 उतना करिए। बायो पे पकड़ उसी इंसान की अच्छी बनती है जिनमें के अंदर एमसीक्यू सॉल्व करने का जो है, अ, ज्यादा कैपेसिटी होता है, ठीक। तो दिन में कम से कम कोशिश किया करिए 100 से दो, डेढ़ सौ, दो सौ क्वेश्चन एक दिन में सॉल्व करिए बस। अगला देखिए, अगला देखिए, the percentage of light energy utilized by higher plant in the process. ये एक बार क्वेश्चन आपके, अ, मेडिकल प्री मेडिकल एग्जाम में भी पूछा है और आपके TGT PGT यानी आपके टीचिंग एग्जाम में भी पूछा है। तो अब इसका जवाब आपको देना है कि कितना परसेंट लाइट जो होता है, यह सीधे एनसीईआरटी में ये लिखा है, ये आपके टीचिंग एग्जाम में भी पूछा है और ये सीधे एनसीईआरटी में दे दिया है। तो आप समझ सकते हो कि एनसीईआरटी आपके लिए रामबाण है। हम तो आपको यही सजेशन करेंगे क्योंकि एनसीईआरटी हमेशा अपडेट होती रहती है और एनसीईआरटी तो पढ़िए ही पढ़िए। तो इसमें सिर्फ सीधे 102% है ना, सूर्य से आने वाली ऊर्जा में 1 से 2% ही जो आपकी लाइट है वो प्रकाश संश्लेषण में यूटिलाइज होती है, यानी कि 1 से 2% लगाइए, ठीक। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन। इफ सबको दिखाई दे रहा है ना फॉन्ट, फॉन्ट साइज सबको दिख रहा है, If carbon dioxide content of the atmosphere is as high as 30 parts per million, यदि वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 300 भाग प्रति मिलियन तक हो जाए तो क्या होगा? क्या पूछ रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में क्या होगा, अगर हाई हो जाए, इतना हो जाए तो क्या होगा? चलिए, यानी कि एक तरीके से जो प्लांट्स के अंदर क्या हो जाएगा, प्लांट्स के अंदर आपके photosynthesis की कैपेसिटी बढ़ जाएगी आपकी, है ना। D is the, the plants would thrives well, है ना, यानी कि ये तो प्रश्न समझिए और जवाब को हिंदी में हम बताएंगे। कुछ स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि मैम इंग्लिश में पढ़ाती हैं, कोई भी चैनल खोलिए आपको हूबहू इंग्लिश में ही बताया जाता है, लेकिन एक हम कोशिश करते हैं कि हिंदी और इंग्लिश, यहाँ तक कि मेरे स्टूडेंट्स की नोट्स देखिए, जो है पेड वाला, वो हिंदी इंग्लिश दोनों में बनता है, बाइलिंगुअल में बनता है। अब जाहिर सी बात है कि प्रश्नों, प्रश्नों की संख्या हिंदी में मार्केट में भी कम है, और हमने तो वैसे कोशिश किया है कि हिंदी इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट कर दे। ये इतना अच्छा क्वेश्चन है कि पूछिए मत। आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो बहुत इजी प्रश्न दिए गए, बहुत कठिन नहीं है। The isotopes of carbon used extensively for study in photosynthesis, यानी प्रकाश संश्लेषण में अध्ययन के लिए कार्बन के समस्थानिक का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। तो देखिए, अगर आइसोटोप्स यानी कि समस्थानिक की बात अगर की जाए तो हमेशा किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में आपका सी चौदह और सी सोलह दोनों होते हैं, ठीक है। नहीं, लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहा है, सी चौदह, सी चौदह ही एक ऐसा कार्बन का आइसोटोप्स होता है जिसकी वजह से कार्बन डेटिंग के माध्यम से हम किसी भी फॉसिल्स के उम्र का क्या करते हैं, आकलन करते हैं। क्यों? क्योंकि इसकी संख्या हर पचपन हजार साल बाद इसकी संख्या घटती जाती है। यानी कि कह सकते हैं कि एक पौधों में आपका कितना होना चाहिए आइसोटोप्स, तो आपका कार्बन का समस्थानिक चौदह और ऑक्सीजन का अट्ठारह होना चाहिए। ये एकदम रट लीजिए, दिमाग में रख लीजिए। सी का चौदह और ऑक्सीजन का अट्ठारह, ये दो आपके ऐसे हैं जो photosynthesis के समस्थानिक होंगे। तो सी चौदह पे टिक करिए, और अगर ऑक्सीजन अगली बार पूछे एग्जाम में तो ऑक्सीजन का अट्ठारह आइसोटोप्स रख लीजिए। और ये जब हम photosynthesis का रिएक्शन करते हैं तब ये पता चलता है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके साथ, ये, ये है क्वेश्चन, एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़िए और जवाब दीजिए।
सीधे लिखा है which is the evidence to show that oxygen released in photosynthesis comes from water. पानी से, यानी कि ऐसा कौन सा एविडेंस है जो कि ये बताता है कि ऑक्सीजन जो आता है photosynthesis में वो कहाँ से, मतलब पानी से आता है। कौन सा सबूत है आपके पास, कौन सा सबूत है जो ये बताता है कि पानी से ही ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बना हुआ है? बताइए। तो आप कहोगे कि मैम ये चारों सबूत सही है। क्यों? क्योंकि आइसोटॉप ऑक्सीजन 18 सप्लाइड पानी को यह देता है जिसकी वजह से ऑक्सीजन रिलीज होगा तो photosynthesis होगा। Activated chloroplast in water release oxygen if supplied potassium ferrocyanide और some other oxidize agent absence of carbon dioxide, यानी ऑल, ऑल होना चाहिए, ऑल, ऑल, ठीक है, ऑल होना चाहिए। ये सारे एविडेंस सही है जो कि ये बताते हैं कि आपका जो ऑक्सीजन है वो पानी से ही आया है। अब अगला प्रश्न, the path of carbon dioxide in dark reaction. हमने आपको बताया था कि photosynthesis, photosynthesis यानी कि प्रकाश संश्लेषण में दो रिएक्शन ही पढ़ना है आपको, एक प्रकाशीय अभिक्रिया, ठीक है, तो यानी कि एक लाइट रिएक्शन और एक डार्क रिएक्शन, ठीक है, डार्क रिएक्शन। लाइट यानी प्रकाशीय अभिक्रिया हमेशा थैलाक्वाइड, थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन में होता है, यानी थैलाक्वाइड झिल्ली में होता है। डार्क रिएक्शन हमेशा स्ट्रोमा में होता है। और डार्क रिएक्शन का जो अभी, अ, रिएक्शन है वो कैसे बनता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस NADPH, यानी कि ये तुरंत कार्बन डाइऑक्साइड को रिडक्शन करा देता है, जिसकी वजह से C six H twelve O six glucose का निर्माण हो जाता है, एटीपी रिलीज होता है और वाटर रिलीज होता है। लाइट रिएक्शन में जो पानी ब्रेकडाउन होता है आपके पिगमेंट पर, और ये क्या करता है कि NADP plus के साथ ये H इसको दे देता है और क्या बनाता है, NADPH बनाता है और ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट हो जाता है। फिर यही NADPH dark reaction यानी स्ट्रोमा में प्रवेश करता है और प्रवेश करने के बाद ग्लूकोज का निर्माण करता है। यानी कि ये रिएक्शन जो है वो दो स्टेप में होता है, दो स्टेप में यह रिएक्शन होता है। चलिए, तो यानी कि इसमें आप क्या, किससे आप कहोगे, तो आप कहोगे कि आपका सी चौदह और ऑक्सीजन, सी चौदह ऑक्सीजन, सी चौदह ग्लूकोज में होता है और ऑक्सीजन क्या होता है आपका? बाई प्रोडक्ट होता है। B is the right answer, B is the all, फिर से ऑल इसमें ऑप्शन में नहीं है तो ऑल कैसे बता रहे हो आप? B is the right action. Aditya ji, NADPH एक कंपाउंड है जिसका नाम है निकोटिन एमाइड डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट। ये कंपाउंड है, इसी कंपाउंड की उपस्थिति में जो आपका पानी है इसके साथ मिल करके एक नया कंपाउंड बनाता है। ये कंपाउंड है, ये एक रासायनिक कंपाउंड है, यानी B is the right answer, यानी कि सी चौदह ग्लूकोज में और ऑक्सीजन आपका बाई प्रोडक्ट में। तो इस सी चौदह का नाम ही है ग्लूकोज, जो कि डार्क रिएक्शन में बनता है। इस O2 का नाम है लाइट रिएक्शन में जो यह आपका बाई प्रोडक्ट बनता है। तो एकदम ऐसे आप कभी आपको लगता है कि हिंदी इंग्लिश, हिंदी इंग्लिश से बाधा नहीं होती है, ये आपकी मानसिकता है, ये आपकी एनएडीपीएच आदित्य मलिक जी हमने बताया ना, एक कंपाउंड है और इसका full form nicotinamide dinucleotide phosphate है, इसका पूरा पूरा फुल फॉर्म। अगला देखिए, discovery of Emerson effect has already shown the existence of, क्या बताइए क्या होता है इसका जवाब? Hi ma'am, I am late. चलिए धर्मेंद्र चौधरी जी लेट मत होइए, सभी सभी लोग अपना आराम से समय पे आ जाइए, समय पे आएंगे तो पढ़ाई आराम से स्टार्ट हो जाएगी। देखिए Emerson and Arnold, Emerson and Arnold ये दो वैज्ञानिक थे, ठीक है। इन्होंने क्या खोज किया, कोलेर क्या है, कोरला में क्या खोज किया, दो तरह के फोटो सिस्टम, टू फोटो सिस्टम की खोज की गई, टू फोटो सिस्टम। और ये दो फोटो सिस्टम क्या है, फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकंड। इस इमर्सन इफेक्ट में दो प्रकार के फोटो सिस्टम की खोज की गई, ठीक है। फोटो सिस्टम की एक होता है पीएस फर्स्ट, एक होता है पीएस सेकंड। ये फोटो सिस्टम क्लोरोप्लास्ट में देखिए यहाँ पर थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है और यहाँ पर स्ट्रोमा लैमेली है, स्ट्रोमा लैमेली। तो इसी थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन पर दो फोटो सिस्टम पीएस सेकंड और पीएस फर्स्ट, ये कहलाता है पीएस फर्स्ट। और स्ट्रोमा लैमेली पर सिर्फ और सिर्फ फोटो सिस्टम फर्स्ट कहलाता है, फोटो सिस्टम फर्स्ट। यानी कुल मिलाकर के एक लाइन में हम आपको बताएं तो फोटो सिस्टम बराबर L H C plus एलएचसी का मतलब क्या होता है? लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, और हमने अपनी क्लास में बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया है। Plus reaction centre, reaction centre, इन दोनों को ही मिलाकर photosynthesis बनता है। यानी कि थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन पर रिएक्शन सेंटर होता है जिसको क्लोरोफिल ए कहते हैं, और कुछ आपके एलएचसी लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स पाए जाते हैं जिसको हम लोग क्लोरोफिल बी, जेनेथोफिल और कैरोटीन कहते हैं। ये तीनों ही पिगमेंट क्लोरोफिल ए को ऊर्जा देती हैं जिससे कि वह क्या करे, तो वह एक केमिकल रिएक्शन कर पाए। ठीक है, तो इसका जवाब क्या होना चाहिए? इसका जवाब क्या है? तो ये दो तरह के फोटो सिस्टम होते हैं। इमर्सन इफेक्ट का मतलब ही कि दो तरह के फोटो सिस्टम होते हैं, दो तरह के फोटो सिस्टम। और आप जानते हो कि फोटो सिस्टम सेकंड में जो आपका वेवलेंथ होता है वो 680 होता है। फोटो सिस्टम फर्स्ट में जो वेवलेंथ होता है यानी 700 नैनोमीटर वाला प्रकाश ये ले सकता है। अब जो नहीं पढ़े हैं तो वो फिर तो नहीं समझ पाएंगे, क्यों? क्योंकि इतना बड़ा इसका कॉन्सेप्ट है कि मुझे दो क्लास लग गया था इसको समझाने में, लेकिन फिर भी आराम से करते चलिए, धीरे धीरे आप समझ पाओगे, है ना। तो ए इज द, यानी दो प्रकार का यह फोटो सिस्टम है। तो जितने भी आपके पेड वाले स्टूडेंट उनको समझ में आ रहा है प्रश्न। अब अगला चलिए, ये रहने दीजिए, ये रहने दीजिए। चलिए ये बताइए, of the total amount of water absorb by the plant, यानी कि पूरा पानी पौधों के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है। एक्चुअल परसेंटेज ड्यूरिंग photosynthesis, अगर हमने एक बाल्टी पानी पौधे में डाल दिया तो पानी तो उसने पूरा पूरा एब्जॉर्ब कर लिया भाई, मिट्टी से उसने एब्जॉर्ब कर लिया, लेकिन कितना परसेंट पानी वह प्रकाश संश्लेषण में इस्तेमाल करेगा, तो वो कितना परसेंटेज पानी इस्तेमाल करेगा? तो आप सभी महान विद्यार्थियों को पता है एक से दो परसेंट, एक से दो परसेंट पानी का इस्तेमाल करता है। चलिए अंकिता रस्तोगी जी, बहुत बढ़िया। अगला देखिए, oxygen during photosynthesis come from water was provide with help of isotope, यानी ऑक्सीजन 18 एक्सपेरिमेंट बाय, यानी कि यह किसने यह एक्सपेरिमेंट दिया था, बताइए किसने यह एक्सपेरिमेंट दिया था?
किसने यह एक्सपेरिमेंट दिया था बताइए आप सभी लोग। तो आप कहोगे कि यह एक्सपेरिमेंट हील, हील ने दिया था, ये आप सभी को मालूम है, हील ने दिया था, हील ने दिया था। ए वाले लोग, चलिए क्या बताया जाए, देखिए चलिए द नेम ऑफ साइंटिस्ट, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने पॉइंट आउट यानी पहली बार यह बताया था। ऐसे वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने पहली बार ये बताया था importance of different wavelength of light, अलग अलग लाइट के तरंग दैर्ध्य का इंपॉर्टेंस बताया था किस वैज्ञानिक ने, किसमें, तो एक ग्रीन एल्गी और आपके ए एरोबिक बैक्टीरिया, यानी एरोबिक बैक्टीरिया का मतलब कि ये इनमें क्या होगा, ऑक्सीजन क्या है आपका अब्सेंट होगा, ठीक। तो ये आ, नहीं एरोबिक है ना, एनारोबिक यानी इसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में। ये कौन है भैया? चलिए क्या हो गया भैया, इतने आक्रामक क्यों हो रहे हैं आप लोग क्लास में? बायो की क्लास में इतनी आक्रामकता शोभा नहीं देती है। ये कौन पंकज सर की सच्चाई दिखा रहा है भाई? वेरी गुड प्रिंस जी, आपके इंगलमैन ने बताया था। और आप जानते हो पार, पार एक ऐसा स्पेक्ट्रम होता है, एक क्या होता है, इसको कहते हैं फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, है ना, रेडिएशन, यानी कि आपके 400 से 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर, इन दोनों के बीच में अगर वेवलेंथ होगी तभी आपका क्या हो सकता है, photosynthesis हो सकता है, photosynthesis हो सकता है। यही पार कहलाता है। क्या कहलाता है? पार। डी, ये चौथा। अब अगला, photosynthesis in C4 plant is relatively less limited by atmospheric carbon dioxide level because C4 पौधे में प्रकाश संश्लेषण वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड स्तरों द्वारा अपेक्षाकृत कम सीमित होते हैं, क्योंकि, क्यों होते हैं फटाफट बताइए।
अच्छा प्रदीप जी, यही आपके माँ बाप ने सिखाया है कि भैया बायो की क्लास में जाके रोमांस करो, और तो आपके माँ बाप और ढंग की कोई सीख दे नहीं सकते। तो जैसे आपके भैया घर में शिक्षा मिली होगी वैसे ही जो है आप यहाँ पे अब शब्द बोल रहे हैं। इसमें यहाँ बच्चों के संस्कार दिखते हैं कि उनके माँ बाप ने क्या उनको सिखाया। जो सभ्य बच्चे हैं उससे उनके माता पिता के बारे में पता चलता है, और जो असभ्य हैं उनके जो है, अब देखिए इनको, इनके माता पिता भी कहना नहीं चाहिए हर के सबके माता पिता, लेकिन इनके माता पिता ने प्रदीप जी को यही सीख दी है। इनके बहनों ने माता पिता यही सीख दी है कि भैया ऐसे ही करना क्लास में। चलिए, तो यानी कि आपका इफेक्टिव पंपिंग, जाहिर सी बात है effective pumping of carbon dioxide into क्या है, बंडल शीथ सेल, तीसरा सही है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, photosynthesis इज, photosynthesis क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण होता है, और ये संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है। चलिए, क्या होता है प्रकाश संश्लेषण, बताइए, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है? वेरी गुड, सत्रह का बी है ना, सत्रह का बी, सभी लोग जवाब दे रहे हैं, सत्रह का B, Bhavna ji very good. Redox reaction है ना, रिडक्शन यानी कार्बन, फिर यहाँ पर इंडरजोनिक और एनाबोलिक, यानी कि B is the right answer, ठीक है, आपका B is the right answer. अगला क्वेश्चन, आराम से जल्दी करते चलिए। आ, हाँ ये हो गया ना, एक सेकंड रुकिए भाई। अगला question, the significance of light and chlorophyll in photosynthesis was discovered by, यानी कि क्लोरोफिल और प्रकाश की उपस्थिति प्रकाश संश्लेषण में किसने उनके महत्व को दिखाया था, किस वैज्ञानिक ने इनके महत्व को दिखाया था? शिखा यादव जी बिल्कुल रोज चलती है।
सरिता यादव जी सॉरी, बहुत बाध्यता रहती है ना मेरी, अब ले नहीं सकते हम, लेकिन जितना हमारा रहता है उतना हम लेते हैं। तो किसने दिया था? Very good Ankita Rastogi ji, B is the right answer. ये सीधे सीधे क्वेश्चन है, इसमें समझाने की कोई जरूरत नहीं है, बस क्वेश्चन देखिए और कुछ फैक्चुअल जानकारी होती है उसे रट लेना चाहिए। असल में समझने वाली चीजें तो C four, C three, CAM plant और किस तरीके से इलेक्ट्रॉन कैरियर, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर और किस तरीके से वाटर ब्रेकडाउन करता है, किस तरीके से कौन सा एंजाइम एनएडीपी को एनएडीपीएच में बदलता है, यही मेन समझने वाली चीज है। ये तो सीधे सीधे वैज्ञानिक है, वैज्ञानिकों का नाम जो है हम आपको क्लास में एक सूची दे देंगे, बस सारे वैज्ञानिकों का नाम आपका उसी से तैयार हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। The process of photophosphorylation. Photo का मतलब होता है प्रकाश की उपस्थिति, फोटो का मतलब होता है प्रकाश की उपस्थिति, और फॉस्फोराइलेशन क्या? फॉस्फोराइलेशन का मतलब होता है एटीपी का निर्माण, एटीपी का निर्माण, यानी कि फोटो फास्फोराइलेशन का मतलब ही होता है एटीपी का निर्माण। और यह एटीपी का जो निर्माण होता है आप जानते ही हो, एडीपी प्लस है ना पीआई के, और ये जब दोनों बॉन्ड करते हैं आपस में, जब बॉन्ड करते हैं एटीपी का निर्माण होता है। इसी रिएक्शन को फोटो क्या कहते हैं, फोटो फॉर्फुलेट क्या कहते हैं, फोटो फास्फोराइलेशन कहते हैं, ठीक है। यानी कि एडीपी और आपका फॉस्फेट दोनों जब बाइंड करते हैं, बाइंड करके एटीपी का निर्माण करते हैं, तो यही कहलाता है आपका। और जब प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी का यह निर्माण हो, यानी कि जब प्रकाश क्या करे, एडीपी और फॉस्फेट इन दोनों को आपस में बाइंड करा दे और एटीपी का निर्माण हो, यही कहलाता है। तो बताइए ये कहाँ होता है? तो आप कहोगे सबका जवाब होगा क्लोरोप्लास्ट। अब ये क्लोरोप्लास्ट में कहाँ होगा? क्लोरोप्लास्ट में यह जवाब कहाँ होना चाहिए? अब आपके अगर और डीप में पूछ दे एग्जामिनर कि अच्छा बता दीजिए कि क्लोरोप्लास्ट में कहाँ होता है, तो ये क्लोरोप्लास्ट में थाइलाक्वाइड, थाइलाक्वाइड मेम्ब्रेन पर, मेम्ब्रेन पर होता है। इसी मेम्ब्रेन पर एक इलेक्ट्रॉन कैरियर पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन कैरियर पाया जाता है। उस इलेक्ट्रॉन कैरियर का नाम साइटोक्रोम साइटोकाइनिन है ना, साइटोकाइनिन बी सिक्स एफ है। यही बी सिक्स एफ क्या करता है, तो आपका एडीपी प्लस पीआई को एटीपी में बदल देता है और इसी को कहा जाता है, इसी प्रोसेस को कहा जाता है। और यह एक लाइट यानी प्रकाश की उपस्थिति में हो रहा है, इसी को कहा जाता है फोटो फॉस्फोराइलेशन कहा जाता। तो एकदम हम डीप तक गए हैं, एकदम डीप में हमने आपको ये बता दिया कि कहाँ होता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, वेरी गुड प्रिंस जी, चलिए बहुत बढ़िया। क्वेश्चन डीप तक भैया आपको पढ़ना पड़ेगा ना, डीप तक नहीं पूछोगे क्योंकि अब इंटरव्यू खत्म हो गया तो परीक्षा आपकी कठिन होगी, थोड़ा डीप में जाएंगे, लेकिन आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है, आपने क्लास में सब पढ़ा हुआ है, ठीक। अगला देखिए पीएस फर्स्ट, हमने पहले ही बताया था कि जो प्रकाश तंत्र है वो दो प्रकार का होता है, प्रथम और द्वितीय, दोनों होता है। फोटो सिस्टम किसे कहते हैं, तो जितने भी एंटीना यानी जितने भी एसेसरीज पिगमेंट हैं, और एसेसरीज पिगमेंट में कौन आता है, क्लोरोफिल बी, जेनेथोफिल और कैरोटिन, ठीक। और एक होता है रिएक्शन सेंटर, जो कि आपका पी फर्स्ट में रिएक्शन सेंटर कितना होना चाहिए, तो 700 होना चाहिए। और जितने भी इसके एसेसरीज यानी कह सकते हो कि क्लोरोफिल ए इसमें कितना होना चाहिए, 700 नैनोमीटर वाला होना चाहिए। बाकी जितने भी इसके एसेसरीज पिगमेंट होंगे, जैसे कि क्लोरोफिल बी हो गया, जेनेथोफिल हो गया, और आपका क्या होगा कैरोटीन, ये सब 700 से नीचे होंगे, 700 से नीचे। तो आप बताइए क्वेश्चन क्या है कि पीएस फर्स्ट कहाँ होता है, तो आप कहाँ बताओगे, कहाँ बताओगे, बताइए कहां पर पीएस फर्स्ट कहाँ होता है। तो आप कहोगे कि मैम पहले तो यह कहाँ पाया जाएगा, आ, याद करिए हमने आपको बताया है, ये ये एक तो ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन में हमने आपको पहले ही बताया था कि आपका पीएस फर्स्ट, पीएस सेकंड और पीएस फर्स्ट, ये आप जानते हो इसको फर्स्ट सेकंड क्यों कहते हैं, इनके खोज के आधार पर। इसकी खोज बाद में हुई, जो पी सिक्सटी एट वाले की खोज बाद में हुई और पी सेवेंटी है ना सात सौ वाले की खोज पहले हुई, इसलिए इसको फर्स्ट और सेकंड बोला जाता है, ठीक। और इस पर भी पी, पी एस सेकंड और पी एस फर्स्ट होता है, लेकिन यहाँ पर स्ट्रोमा लैमली होती है, इस पर सिर्फ और सिर्फ पी एस फर्स्ट होता है, पी एस फर्स्ट होता है। और तो बताइए अब इसका सही जवाब क्या होना चाहिए, चौथा होना चाहिए, stroma thylakoid and non appressed part of grana thylakoid, यानी कि एक तो ग्रेना थैलेक्वाइड में पाया जाएगा और एक स्ट्रोमा स्टोमा लैमली, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टोमा थैलेक्वाइड भी बोलते हैं। ये भी स्टोमा थैलेक्वाइड है यहाँ पर, और प्लस में आपका ग्रेनल थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन के ऊपर पाया जाता है। चौथा इज अ राइट आंसर, है ना, fourth is a right answer. चलिए चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। क्वेश्चन समझ में आ रहा है? देखिए इतना फटाफट आपने 21 प्रश्न कर लिया है। अब अगला देखिए, लिखा है which of the following pigment does not occur in chloroplast. ऐसा कौन सा पिगमेंट है जो कि क्लोरोप्लास्ट में नहीं होता है? तो चलिए अगर हम पिगमेंट की बात करें, पिगमेंट की बात करें तो देखिए पिगमेंट की बात करें तो आपकी पिगमेंट चार प्रकार की होती है। कौन कौन सा? Chlorophyll A, chlorophyll B, xanthophyll. ये हम पूरे क्लोरो पूरे पिगमेंट की बात नहीं बता रहे, हम सिर्फ और सिर्फ आपके प्लांट में पाए जाने वाले पिगमेंट की बात कर रहे हैं। और चौथा है ना, चौथा जेंथोफिल, और चौथा है कैरी कैरोटीन, है ना, कैरोटीन। एक सेकंड रुक जाइए, इसे मिटा लेने दीजिए। कैरोटीन, कैरोटीन जिसको एनसीईआरटी कैरोटेनॉइड बोलती है, एनसीईआरटी इसको कैरोटेनॉइड बोलती है। ये चार प्रकार के जो पिगमेंट आपके प्लांट में पाए जाते हैं, और कहाँ पाए जाते हैं तो आ, जो है कहाँ पर, क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं ये चारों के चारों। इन तीनों को क्या कहते हैं? क्लोरोफिल बी, जेनेथोफिल और कैरोटीन को, इन तीनों को हम एलएचसी बोलते हैं या एसेसरी, एसेसरी पिगमेंट बोलते हैं या एंटीना बोलते हैं, है ना, एंटीना बोलते हैं, ये इसका नाम है। और क्लोरोफिल ए को रिएक्शन, रिएक्शन सेंटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिएक्शन सेंटर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा wavelength reaction centre chlorophyll A को ही आ, मिलता है। और क्लोरोफिल आ, जो है आपका ए, वो यूनिवर्सल पिगमेंट होता है, सारे पौधों और प्लांट में पाया जाता है। तो इसमें से चौथा हटा दीजिए और ये तीनों ही आपके प्लांट में पाया जाएगा, ठीक है। तो कैसा लग रहा है एनालिसिस? क्वेश्चन समझ में आ रहा है? आ रहा है समझ में? और जितने भी हमारे पेड वाले बच्चे होंगे उन्हें तो कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, या फिर आप में से भी बहुत विद्वान बच्चे हैं जो कि क्या करते हैं, जो कि खूब अच्छे से उन्होंने बायो पढ़ा है, है ना। आपकी आ, आ, क्या कहते हैं जानकारी पर शक नहीं है मुझे। आप लोग भी अगर क्लास ले रहे हो इसका मतलब कि आप बेहतरीन स्टूडेंट हो, बेहतरीन हो। चलिए अगला देखिए, जैसे तबस्सुम जी अक्सर मेरी क्लास लिया करती हैं आप, ठीक। इसमें से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि क्लास लेते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, अगला देखिए, लिखा हुआ है क्लोरोफिल कंटेंट, सभी जानते हैं भैया कि सेंटर में तो क्या पाया जाएगा, एमजी पाया जाएगा। सेंटर में एमजी पाया जाता है और चार पायरोल रिंग होते जिसमें पोरफायरिन होता है। क्या होता है? पोरफायरिन की वजह से इसमें कलर होता है, जो क्लोरोफिल हरा रंग का दिखता है, है ना, ये पिगमेंट है। तो कह सकते हो एमजी। और ये कितना क्या होता है, चार पायरोल रिंग से यह किनारे, यानी चार पायरोल रिंग होते हैं और बीच में एमजी होता है, ये होगा क्लोरोफिल, ठीक बी। और यही पायरोल रिंग्स में पोरफायरिन पाया जाता है, जिससे कि क्लोरोफिल का जो रंग होता है वो हरा होता है, ठीक है। Very good. The central ion is a Mg and the large organic molecule a porphyrin. बहुत बढ़िया। Which pigment is water soluble? कौन सा पिगमेंट है जो पानी में घुलनशील है? पानी में घुलनशील, घुलनशील वर्णक, घुलनशील वर्णक कौन सा है? पानी में घुलनशील वर्णक कौन सा है बताइए? पानी में घुलनशील वर्णक कौन सा है? तो देखो क्लोरोफिल होगा नहीं, कैरोटीन होगा नहीं, जेनथोफिल होगा नहीं, ये तीनों ही नहीं होंगे, तीनों ही नहीं होंगे। तो जाहिर सी बात है कि इसमें कुछ अलग दिख रहा है ना, कौन? यानी एंथोसाइनिन, यानी कि ये तीसरा ही है जो पानी में घुलनशील वर्णक है। The site for dark reaction of photosynthesis, यानी वह जगह जहां पर डार्क रिएक्शन होता है। तो डार्क रिएक्शन से आपके दिमाग में होना चाहिए कि यह अंधेरे में नहीं होता है, यह अंधेरे में नहीं होता है, बस फर्क इसलिए है कि यह डायरेक्ट, डायरेक्ट सनलाइट पर, डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश पर निर्भरता नहीं होती है, है ना। डायरेक्ट सूर्य के प्रकाश पर इसकी निर्भरता न होने के कारण इसको डार्क रिएक्शन कहते हैं। और हमेशा जो डार्क रिएक्शन होता है, स्ट्रोमा जो कि एक लिक्विड पार्ट होता है क्लोरोप्लास्ट के भीतर, वहां पर पाया जाता है, है ना, स्ट्रोमा में। और स्ट्रोमा में ही क्या होता है, एक कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा। ये ध्यान रखा करिए कि कार्बन डाइऑक्साइड पौधे से बाहर वातावरण में इसलिए जाता है, क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन वातावरण में कम है पौधों के हिसाब से। पौधों के स्ट्रोमा में कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन में पाए जाते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन है ना स्ट्रोमा में है, प्लस जो लाइट रिएक्शन से आपका प्रोडक्ट बन के आया है NADPH ये NADPH इसको कार्बन डाइऑक्साइड को रिडक्शन करा करके ग्लूकोज बना देता है और यह ग्लूकोज बनाने का प्रोसेस डार्क रिएक्शन में ही होता है। तो कह सकते हो कि स्ट्रोमा में, कहाँ? क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में, जबकि क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना में लाइट रिएक्शन होता है। क्या होता है? लाइट रिएक्शन होता है। ये रहा एनालिसिस। कैसा लग रहा है आपको क्लास, कैसी लग रही है? फटाफट क्लास के बारे में बताइए कैसा लग रहा है। क्लोरोफिल इज प्रेजेंट, क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है? क्लोरोफिल कहाँ प्रेजेंट होता है? चलिए, क्लोरोफिल कहाँ पर प्रेजेंट होता है? जानते ही कि in the grana of chloroplast, on the surface of chloroplast, या डिस्पर्स्ड थ्रू आउट द क्लोरोप्लास्ट, या in the stroma of chloroplast, यानी कहाँ पर यह पाया जाता है बताइए। तो सीधे सीधे कहोगे कि अरे मैम कई बार तो आपने बताया है क्लास में कि ये रहा क्लोरोप्लास्ट और यहीं पर क्या है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है, और ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन ग्रेना के ऊपर, और यहीं पर, यहीं पर आपके पूरे पिगमेंट पाए जाते हैं। सारे पिगमेंट ग्रेना के ऊपर थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन पे पाए जाते हैं। और पिगमेंट चार प्रकार के होते हैं। जो मेन पिगमेंट होता है वही क्लोरोफिल ए होता है, और वही क्लोरोफिल ए केमिकल रिएक्शन कराता है, यानी कि पानी को तोड़ता है, यानी कि फोटो क्या है, फोटोलाइसिस कराता है। फोटोलाइसिस पानी को तोड़ने का मतलब ही है कि अपने इलेक्ट्रॉन की पूर्ति के लिए जो है पानी को तोड़ेगा, उसी को फोटोलाइसिस बोलते हैं। तो यानी कि क्या बोलोगे, द ग्रेना ऑफ क्लोरोप्लास्ट, यानी कि ग्रेना, क्लोरोप्लास्ट के ग्रेना पर ही आपका पिगमेंट पाया जाता है। और क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी एक प्रकार का पिगमेंट होता है, और इसी ग्रेना पर जेनेथोफिल भी पाया जाता है और कैरोटीन भी पाया जाता है। तो जितने लोग हैं आराम से चीजों को समझ गए होंगे। अविनाश मिश्रा कह रहे हैं लोकेटेड इन प्लांट करो, very good. Which are the tiny structure in the plant cell, very good Avinash ji. This where photosynthesis take place, very good. क्योंकि photosynthesis इनिशिएट होता है यहीं से, तब जाकर के आपके स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन में जाता है, तब यहाँ आपके स्ट्रोमा में ग्लूकोज का निर्माण होता है। ये होता है एनालिसिस। और बायो में एनालिसिस अगर ढंग से कर लिए ना, एग्जाम कोई नहीं रोकेगा।
एग्जाम नहीं रोकेगा आपका कोई, और अभी परेशान मत होइए। हाँ, अंकिता रस्तोगी जी बता रहे हैं फोटोलाइसिस का मतलब कि पानी ब्रेकडाउन होता है, और जाहिर सी बात है कि बाई प्रोडक्ट क्या बनेगा, ऑक्सीजन, और जो H निकलेगा यही H का क्या कहा जाता है, एक कंपाउंड पाया जाता है निकोटिन, जिसका नाम क्या है आपका, निकोटिनेमाइड डाइन्यूक्लियोटाइड फॉस्फेट। उसके साथ मिलके NADPH, और NADPH कहाँ चला जाता है, स्ट्रोमा में, तब वह कार्बन डाइऑक्साइड को रिडक्शन कराता है, तब ग्लूकोज का निर्माण होता है। अगला देखिए क्या लिखा है, which colour give maximum absorb peak chlorophyll. देखिए आप सभी जानते हो विबग्योर क्या है, विबग्योर, ऐसे देखिए आप जानते हो विबग्योर, सबसे ज्यादा जो लाल होती है ना, सबसे ज्यादा लाल, इसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है। वेवलेंथ हमने आपको क्लास में बताया था कि इसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी लेकिन इसकी ऊर्जा कम होगी, इनकी फ्रीक्वेंसी कम होती है, क्योंकि हमेशा एनर्जी जो होगी, energy inversely proportional to lambda, यानी कि वेवलेंथ के व्युत्क्रमानुपाती होता है ऊर्जा। ऊर्जा कम है इसीलिए इसकी वेवलेंथ ज्यादा है। तो सबसे ज्यादा आपकी रेड लाइट होती है, है ना, सबसे ज्यादा जो आपकी प्रकाश अवशोषित करती है रेड, रेड के बाद ब्लू, और सबसे कम हरा, सबसे कम हरा यानी ना के बराबर, ना के बराबर, इसीलिए तो वो रिफ्लेक्ट होती है तो हमको पेड़ पौधा या क्लोरोफिल हरा दिखता है, समझ गए। तो सबसे ज्यादा आपकी रेड, सबसे ज्यादा आपकी क्या है, रेड है, है ना, रेड, रेड के बाद ब्लू लाइट है आपकी, रेड ब्लू, है ना, दोनों में बहुत ज्यादा, अ, अंतर नहीं होता है, दोनों में बहुत अंतर नहीं होता है रेड और ब्लू में, लेकिन थोड़ा सा रेड लाइट जो है आपकी सबसे अधिक होती है क्योंकि इसकी वेवलेंथ ज्यादा है। और आप पढ़े हो कि जिसकी सबसे ज्यादा वेवलेंथ होगी यानी कि वहीं से चालू, तो देखो ब्लू भी उतना ही करता है जितना रेड, लेकिन थोड़ा सा इनमें अंतर हो जाता है, ठीक है। और सबसे कम ग्रीन में होता है, सबसे कम ग्रीन में होता है, सबसे कम ग्रीन में, ठीक है। तो यहाँ पर रेड लाइट कर दीजिए, और सबसे कम ग्रीन में होता है, एकदम नौ के बराबर, नौ के बराबर। Presence of carotene in chloroplast help in, सीधे क्वेश्चन पूछा है कि प्रेजेंस ऑफ कैरोटीन, कैरोटीन एक पिगमेंट है, इन क्लोरोप्लास्ट हेल्प इन, यानी ये कैरोटीन किसमें मदद करता है।
कैरोटीन किसमें मदद करता है? कैरोटीन किसमें? तो हमेशा याद करिए कि जो कैरोटीन की उपस्थिति होती है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें मदद करता है? तो very good, protecting, protecting chlorophyll molecule from photo oxidation, यानी कि प्रकाश के ऑक्सीकरण में यह क्लोरोफिल मॉलिक्यूल को प्रोटेक्ट करने का काम ही कैरोटीन, क्योंकि ये एसेसरी है, क्या है? एसेसरी है, और यह हमेशा क्लोरोफिल मॉलिक्यूल को प्रोटेक्ट करती है। आपको याद होना चाहिए कि कैरोटीन हो गया, जेनेथोफिल हो गया, ये सब एसेसरी है और रिएक्शन सेंटर ही क्लोरोफिल ए होता है। तो ये लोग क्या करते हैं, एक दूसरे को ऊर्जा, यानी कि इलेक्ट्रॉन जब एक्साइट होगा तो ये ऊर्जा देते हैं। क्यों? क्योंकि ज्यादा वाले को इसलिए, क्योंकि यह 680 नैनोमीटर के प्रकाश को ले रहा है, अवशोषित कर रहा है, इसलिए इसको ज्यादा फ्रीक्वेंसी की जरूरत है, तो इसीलिए आपका एक तरह से प्रोटेक्ट करता है। क्या करता है? प्रोटेक्ट करता है। The number of pigment molecule in क्या है, क्वांटसोम इज, कितने पिगमेंट क्वांटसोम्स में पाया जाता है बताइए? तो ये याद रखिए क्वांटसोम्स में हमेशा 400 से नीचे होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 400 से नीचे, और 400 से ऊपर फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन हुआ करता है, यानी A is the right answer, A is the right answer. 28 का A. Chlorophyll A is found in, chlorophyll A कहाँ पाया जाता है? आपको प्रश्न एकदम इंक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहे हो, ऐसे ही हम करा, कराएंगे आराम से, सेशन को आराम से भेजते रहिए कि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स आराम से इस क्लास को देख सके। बताइए क्लोरोफिल ए फाउंड इन, अब आप जानते हो chlorophyll A, chlorophyll B, carotene, xanthophyll, ये सब कहाँ पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है बताइए? तो आप कह सकते हो all oxygen releasing photosynthetic form में पाया जाता है। ये 29 वाले लोग, ये डी कौन बता रहा है? ऑल फोटोसिंथेटिक यूकैरियोट में कैसे बता रहे हो आप? ऑल ऑक्सीजन रिलीजिंग यानी सभी जहां पर बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बन रहा है, बाई प्रोडक्ट ये बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बन रहा है जो कि फोटोसिंथेटिक फॉर्म में, वहीं पर क्लोरोफिल ए पाया जाएगा। अरे भगवान, क्लोरोफिल यूनिवर्सल इसलिए है सभी ग्रीन पौधों में, क्यों? क्योंकि यहाँ से यही एक ऐसे हैं, क्लोरोफिल ए ही ऐसा है जो वाटर को ब्रेक कराता है और वाटर को ब्रेक कराने के बाद H प्लस अलग करता है और ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनाता है। और यही H प्लस आप जानते हो एक कंपाउंड पाया जाता है NADP प्लस, उसके साथ जुड़ जाता है। तो A is the right answer, A is the right answer, यानी कि all oxygen releasing photosynthetic form यही कहलाता है आपका, यही क्लोरोफिल वहीं पर पाए जाएंगे, क्योंकि यही क्लोरोफिल ए पानी को तोड़ करके ऑक्सीजन निकालते। ठीक है, in pigment photo system first reaction centre कौन सा होता है? इन क्लोरो, चलिए आगे देखिए, इन पिगमेंट तो हमने आपको पहले बताया था कि जो आपके फोटो सिस्टम है, फोटो सिस्टम दो तरह के होते हैं, एक फोटो सिस्टम फर्स्ट, एक photo system second. Photo system first में 700 नैनोमीटर वाला यानी पी 700 का रिएक्शन सेंटर होता है, रिएक्शन सेंटर यानी इस रिएक्शन सेंटर को क्लोरोफिल ए कहते हैं, क्लोरोफिल ए। यही क्लोरोफिल ए पानी को ब्रेक डाउन करेंगे जिससे कि ऑक्सीजन निकलेगा। पी, पीएस सेकंड में जो रिएक्शन सेंटर होता है यानी कि 680, 680 यानी कि जो क्लोरोफिल ए है वो आपका क्या है, तो 680 वाले वेवलेंथ के प्रकाश को एब्जॉर्ब करेगा। तो पीएस फर्स्ट पूछा है तो आप पी 700 लगाएंगे, पी 700 लगाएंगे। 400 से नीचे, चार क्योंकि ऑप्शन में वो दिया था ना, तो 400 से नीचे और 250 के ऊपर ये कितने बीच में आपका क्वांटोसोम्स पाए जाएंगे। अगला देखिए, basic structure of all chlorophyll comprise of, सभी क्लोरोफिल की मूल संरचना में क्या शामिल है? देखते ही बता दोगे। सभी क्लोरोफिल की मूल संरचना में क्या शामिल है?
तो जानते ही हो पोरफायरिन, और इसी पोरफायरिन से इनका क्या होता है, पिगमेंट होता है जिनसे इनका हरा रंग होता है, यानी कि, अ, third is the right answer. What is the by product of bacterial photosynthesis? अगर आपके बैक्टीरिया में photosynthesis हो रहा है तो आखिर बाई प्रोडक्ट उसमें क्या बनता है? आप देखते ही बता दोगे, हमने आपको बताया है, आपकी कॉपी में लिखवाया है, बताइए। सल्फर बाई, देखो भैया इनमें क्या होता है, आपने देखा कि पौधों में H two O ब्रेकडाउन हो रहा है, लेकिन इसमें H two S breakdown होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड ब्रेकडाउन होता है। तो बाई प्रोडक्ट H प्लस अगर हटेगा तो बाई प्रोडक्ट सल्फर बनेगा, तो बाई प्रोडक्ट सल्फर होना चाहिए। कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया में बाई प्रोडक्ट सल्फर बनेगा, सल्फर बनेगा, ठीक है, यानी कि third is the right answer. In chlorophyll molecule Mg is situated in, chlorophyll में जो मैग्नीशियम होता है वो कहां पर सिचुएटेड होता है? तो आप सभी जानते हो बीच में होगा, किनारे किनारे पायरोल रिंग होते हैं, है ना, तो कहां बोलोगे? तो कॉर्नर ऑफ नहीं, centre of porphyrin ring, porphyrin ring के सेंटर में आपका पाया जाता है, बीच में, ठीक है, चार पायरोल रिंग होंगे एकदम सेंटर में बीच में, और इसका हम आपको क्लास में स्ट्रक्चर डिस्कस करेंगे। The photosynthetic pigment chlorophyll are soluble in, जो आपका क्या लिखा है, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है क्लोरोफिल्स, वो किसमें सॉल्युबल है, किसमें घुलनशील है, किसमें घुलनशील है? चलिए ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में, किसना, किसमें, किसका सही जवाब आया था? तो प्रिंस जी का, बहुत बढ़िया प्रिंस जी, बहुत बढ़िया। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ये सारे घुलनशील हैं। Which of the following protein is most abundant on the earth? कौन सा प्रोटीन जो है पूरे पृथ्वी पर सबसे ज्यादा पाया जाता है, कौन सा? लाइक अल्कोहल, बहुत अच्छा अंकिता जी, बताइए कौन सा प्रोटीन? तो आप कहोगे रुबिस्को। अभी ये रुबिस्को आप पढ़ोगे आगे जब हम सी थ्री सी फोर ये सब पढ़ाएंगे। रुबिस्को, रुबिस्को जो है प्रोटीन पूरे पृथ्वी पर सबसे ज्यादा यह प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है। Universal photosynthetic chlorophyll is, यूनिवर्सल, देखिए क्लोरोफिल जो होता है ना, क्लोरोफिल, वो क्लोरोफिल के कई प्रकार हैं, chlorophyll A B C E है ना, बैक्टीरियो क्लोरोफिल, बहुत सारे प्रकार, ठीक। लेकिन इनमें से जो यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक है वो कौन सा है? तो हम बार बार आपसे बोल रहे हैं क्लोरोफिल ए, और यही करता है पेड़ में क्या, पानी को ब्रेक डाउन और ऑक्सीजन का बाई प्रोडक्ट कराता है, इसी को रिएक्शन सेंटर बोलते हैं। Which of the following the site of photolysis of water? Photolysis of water का मतलब कि पानी को तोड़ करके क्या करना, पानी को तोड़ करके ऑक्सीजन का निर्माण करना, यही आपका कहलाता है क्या, फोटोलाइस, ये फोटोलाइसिस। तो बताइए कहाँ पे होता है, कहाँ पर होता है? तो देखिए आप सभी जानते हो कि कोई भी, जैसे कि ये पिगमेंट, इन पिगमेंट के पास कुछ खास तरह के एंजाइम होते हैं, कुछ खास तरह के एंजाइम होते हैं जो पानी को तोड़ करके क्या बनाते हैं, तो टू एच प्लस है ना, two H plus plus half oxygen है ना, ये बनाते हैं, यानी इसमें बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन बन गया, ठीक। तो ये कहाँ पर बनाते हैं, तो ये चीज याद रखिए कि ये चीज जानते हैं कहाँ होता है। तो ऐसे देखिए आप पहले देखो, ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है, ये थैलेक्वाइड यानी हमने ऐसे बना लिया, ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है और इसी पर फोटो सिस्टम सेकंड और फोटो सिस्टम फर्स्ट पाया जाता है। तो जब यहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होगा तो याद करिए इस फोटो सिस्टम सेकंड यानी कि 680 नैनोमीटर वाले पिगमेंट के पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा करने के लिए यह पानी को तोड़ेंगे, यहाँ पर एंजाइम, एंजाइम पाया जाएगा, पानी को तोड़ देंगे और पानी को तोड़ करके two H plus plus half oxygen बनाएंगे और यहाँ से इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा जो कि इनको इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी को पूरा करेगा। इसीलिए तो तोड़ते हैं ये, क्यों? क्योंकि सारा इलेक्ट्रॉन तो यह एक्साइट यानी उत्तेजित करके बाहर निकाल देते हैं और इनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है, इसीलिए ये वाटर का फोटोलाइसिस कहते हैं। और ये फोटोलाइसिस हमेशा थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन के अंदर, यानी ये वाले पार्ट को ल्यूमेन कहते हैं, ल्यूमेन में होता है, अंदर होता है, मेम्ब्रेन के नीचे होता है, उसको ल्यूमेन कहते हैं, यानी lumen surface of thylakoid membrane. Fourth is the right answer.
बताइए। ल्यूमेन ऑफ थैलेक्वाइड, क्योंकि अंदर होता है, क्योंकि ऊपर ऊपर तो कैरियर लगे होते हैं, इलेक्ट्रॉन कैरियर, जो कि इनको फोटो सिस्टम फर्स्ट को पहुंचाते हैं। फिर यहीं पर आयरन सल्फर होता है जो आपका क्या करता है, क्या है, फेरेडॉक्सिन को देता है, एफडी को देता है, और यही एफडी क्या करती है, एनएडीपी को एच दे देती है यहाँ से, है ना, एच दे देती है, और यही एच से बन जाता है एनएडीपीएच बन जाता है। तो ये सब क्लास में आप पढ़े हो। तो ये ल्यूमेन ऑफ सरफेस, ऊपर वाले को थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन कहते हैं, अंदर वाले भाग को ल्यूमेन, यानी lumen surface of thylakoid membrane. अब अगला क्वेश्चन, मजा आ रही है क्वेश्चन करने में? मुझे लग रहा है कि समझ में आ रहा होगा आप लोग को। अड़तीसवां क्वेश्चन है, the first step in photosynthesis is. पहला स्टेप बताइए photosynthesis का, पहला स्टेप बताइए photosynthesis का। Joining of three carbon atom to form glucose, formation of ATP, ionization of water, या excitement of the electron of chlorophyll by a photon of light. पहला स्टेप इसमें क्या होना चाहिए बताइए? पहला स्टेप यहां पर क्या होना चाहिए photosynthesis का? तो आप सभी जानते हो, मैंने आपको क्लास में ही पढ़ाया था, याद करिए। ये मेम आपका थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है और यहीं पर यहीं पर दो पिगमेंट पाए जाते हैं। इन्हीं पिगमेंट का नाम क्या है? फोटो, अरे राम रे राम, रुक जाइए। इन्हीं पिगमेंट का नाम क्या है? पीएस सेकंड और पीएस फर्स्ट। पहला स्टेप यही होता ही है कि जैसे 680 नैनोमीटर की लाइट मिलेगी, यहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर ऊपर चला जाएगा। फिर यहीं से आपका एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होगा, वो नीचे डाउन हिल लेके आएगा, और यहीं पर इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं, वो इलेक्ट्रॉन को ऐसे पहुंचा करके फोटो सिस्टम फर्स्ट के पास ले जाएंगे। यानी कि पहला स्टेप ही है इलेक्ट्रॉन का एक्साइटमेंट और chlorophyll A photon of light, यानी यही रिएक्शन सेंटर है, इसी को हम क्लोरोफिल ए कहते हैं। ये ये भी क्लोरोफिल ए, ये भी क्लोरोफिल ए, लेकिन अंतर क्या है कि यह पी सात सौ वाला है और ये पी छह सौ अस्सी वाला है। एकदम बेहतरीन, देख लीजिए, समझ में आया? कोई दिक्कत आपको समझ में आ रहा है ना? ये सब आपने आपने अभी आज क्लास में पहला, यानी पहला ही स्टेप ये होगा कि जब फोटोन ऑफ लाइट, लाइट जैसे पड़ेगा 680 का, और 680 का किस पे, और दोनों पे पड़ेगा, ऐसा नहीं है इस पर 680 का पड़ेगा और इस पर सात सौ नैनोमीटर का पड़ेगा। दोनों ही अपने इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करेंगे तो पी सेकंड वाला एक एक्सेप्टर रहता है, जिसको हमने आपको क्लास में लिखवाया है कि कौन सा एक्सेप्टर है, उसको एक्सेप्ट करके नीचे ले आता है मेम्ब्रेन पर, और यहीं पर इलेक्ट्रॉन कैरियर जो क्या करता है, अपना आगे ट्रांसफर कर देता है। और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कौन करता है, तो आयरन सल्फर इसको एक्सेप्ट करके फेरेडॉक्सिन को दे देता है, और फेरेडॉक्सिन एक एंजाइम बनाती है, फेरेडॉक्सिन एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम, उसके द्वारा ही आपका क्या होता है, जो एनएडीपी है वो एनएडीपीएच में बदल जाता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। The gain of light reaction is, the gain of light reaction is क्या है? 40 क्वेश्चन तो हम आज करा के ही जाएंगे, एक क्वेश्चन और कराएंगे। बताइए, the gain of light reaction is, बताइए। तो आप सभी जानते हो लाइट रिएक्शन में मेरे प्यारे विद्यार्थियों, लाइट रिएक्शन में क्या बनता है, तो हमने कई बार आपकी कॉपी में लिखवाया है, एटीपी बनेगा, एनएडीपीएच बनेगा लाइट रिएक्शन में, और तीसरा ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनेगा, है ना। यही तीन चीज बनता है। जबकि डार्क रिएक्शन में आपका क्या, तो ग्लूकोज बनता है, ग्लूकोज बनता है। यानी मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप जानते हो कि इसमें क्या बनेगा, ग्लूकोज, ग्लूकोज आ गया तो इसको काट दो, है ना। ग्लूकोज ग्लूकोज आ गया तो ग्लूकोज इसमें लाइट रिएक्शन में बनता ही नहीं है। ए इज द राइट, यानी एटीपी, एनएडीपीएच और आप O2 लिख लीजिए। हो सकता है अगली बार परीक्षा में O2 आ जाए, O2 आ जाए, ठीक है। तो समझ में आ रहा है ना, क्वेश्चन ये होता है, इसीलिए थ्योरी पढ़ने के बाद जब क्वेश्चन लगाओगे तो ज्यादा मजा आती है। अब देखिए, which one of the following concern with photophosphorylation. Photophosphorylation का मतलब ही होता है कि प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी का निर्माण कराना, ठीक है। यानी कि जब एडीपी फॉस्फेट के साथ बाइंड करके जब एटीपी का निर्माण करेगी प्रकाश की उपस्थिति में, तो यही कहलाता है फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो बताइए, क्वेश्चन पढ़िए, बताइए। तो आप सभी जानते हो, हमने बताया ही था, एडीपी के साथ पीआई लिख लो, पीआई है ना, तब जाके आपका लाइट एनर्जी एटीपी, यानी कि आपका ये सेकंड वाला सही, यानी कि भाई लाइट एनर्जी ना, प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी, प्रकाशीय एटीपी, यानी कि आपका क्या है, प्रकाशीय ऊर्जा है, यही प्रकाशीय ऊर्जा एटीपी के फॉर्म में बदल जाती है, ये हमने शुरुआत के ही क्लास में बताया। और एडीपी के साथ क्या है, पीआई का मतलब ही होता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, पीआई का मतलब ही होता है इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। कुछ भी लिख देने से ये नहीं होता है कि उत्तर बदल जाएगा। यानी कि एडेनोसिन डाइफॉस्फेट के साथ आपका इनऑर्गेनिक यानी आई फॉस्फेट जब मिल जाता है तो आपका प्रकाशीय ऊर्जा यानी एटीपी का निर्माण होता है। इसी को हम फोटोफॉस्फोराइलेशन बोलते हैं। तो बस चला जाए या और करेंगे आप, और करेंगे आप क्वेश्चंस, बताइए। लिखा हुआ है the function of ATP in photosynthesis is the transfer of energy form of. सीधे क्वेश्चन है कि आखिर में एटीपी का प्रकाश संश्लेषण में एटीपी का कार्य किस ऊर्जा का, मतलब किसे ऊर्जा का स्थानांतरण करना है, किसे ऊर्जा का स्थानांतरण करना है, बताइए। अच्छा सृष्टि जी पचास करा दें। चलिए बताइए, तो जाहिर सी बात है किसको ऊर्जा दे रहा है, याद करिए प्रकाशीय ऊर्जा, लाइट एनर्जी को, light reaction to the dark reaction. अगर लाइट रिएक्शन नहीं होगा तो डार्क रिएक्शन भी नहीं होगा, क्योंकि लाइट रिएक्शन से ही इनिशिएट होता है photosynthesis, और वो कहाँ जाता है, चलिए, है ना, तो light reaction to dark reaction में जो ऊर्जा का स्थानांतरण होता है, यानी यही एटीपी का कार्य है। प्रकाश संश्लेषण में एटीपी का कार्य यही है। ठीक, चलिए अगला देखिए। In photosynthesis hydrogen is transfer from the light reaction to dark reaction by hydrogen. भाई पानी जब लाइट रिएक्शन में टूटता है तो हाइड्रोजन मुक्त होगा, यही हाइड्रोजन बाद में एनएडीपी प्लस के साथ, चूंकि प्लस है डिफिशिएंट है, तो हाइड्रोजन उसके साथ मिल जाता है। तो बताइए कहां पर, यानी कि प्रकाश संश्लेषण में हाइड्रोजन का स्थानांतरण होता है अंधेरी प्रतिक-, प्र-, प्रतिक्रियाओं के लिए प्रकाश प्रतिक्रिया किसके द्वारा? अब भाई हिंदी तो ऐसे ही। चलिए अगला देखिए क्या होना चाहिए, बताइए फटाफट बताइए। यानी कि तो आप सभी जानते हो कि आपका एनएडीपी, एनएडीपी याद करिए, हाइड्रोजन इसी को तो ट्रांसफर होगा, ये H प्लस जब वाटर टूटेगा तो ये H प्लस ही तो एनएडीपी है ना, एनएडीपी के साथ ही तो जुड़ करके एनएडीपीएच बनेगा, और यही प्रकाश कहाँ, डार्क रिएक्शन यानी स्ट्रोमा में, स्ट्रोमा में प्रवेश करेगा, और जब स्ट्रोमा में प्रवेश करेगा तो आप समझ सकते हो कि वही कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करा देगा, रिडक्शन, और यहीं पर ग्लूकोज का निर्माण हो जाएगा। During photochemical reaction of photosynthesis क्या होता है, फोटोकेमिकल रिएक्शन जो होगा आपका photosynthesis के दौरान क्या होता है, देखते ही क्वेश्चन बताइए। चलिए, तो आप सभी जानते हो कि इनमें सही जवाब होना चाहिए लिबरेशन ऑफ ऑक्सीजन, है ना, फॉर्मेशन ऑफ एटीपी, ठीक, लिबरेशन ऑफ यानी कि बाई प्रोडक्ट ऑफ ऑक्सीजन और फॉर्मेशन ऑफ एटीपी और NADP, NADPH plus two, है ना, ये बनता है टेक प्लेस, यानी कि third, third is the right answer. तो कल की क्लास में हम इसका रिएक्शन बताएंगे, ठीक है, कल की क्लास में हम इसका रिएक्शन बताएंगे। अगला देखिए, एडीपी, एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बराबर एटीपी इज ग्रेना, उसको क्या कहते हैं? ग्रेना में जब ये होता है, और ग्रेना में आप जानते हो कहाँ होता है, ये चीज कहाँ होता है, ये वाला काम कहाँ होता है, तो देख लीजिए, ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन है, और ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन किसका है, तो ग्रेना का है, है ना, ग्रेना का। यहीं पे आप सभी जानते हो कि आपका क्या पाया जाता है, ये पिगमेंट है, photosystem second, photosystem first. आप देखोगे तो यहीं पर इलेक्ट्रॉन कैरियर, इसको पीक्यू कहते हैं, इस वाले को हम साइटोकाइनिन बी सिक्स एफ कहते हैं, ठीक है। और यहां पर भी आपका पीसी है, यानी कि फोटोसाइनिन। ये सब इलेक्ट्रॉन कैरियर होते हैं। इसी इलेक्ट्रॉन कैरियर में यहाँ पर, यहीं पर एक एंजाइम पाया जाता है जो आपका एडीपी, एडीपी प्लस पीआई को, पीआई को एटीपी में बदल देता है। कौन? तो यही साइटोकाइनिन बी सिक्स एफ। और ये कहाँ होता है? तो ग्रेना के थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन पर। तो इसलिए रट करके बताना मतलब कि ये चीज सही नहीं है। इसी को हम क्या कहते हैं? फोटोफॉस्फोराइलेशन, क्योंकि ये सारी चीजें प्रकाश की स्थिति में हो रही है, यही कहलाता है फोटोफॉस्फोराइलेशन। फोटोलिसिस क्या होता है? जब पानी ब्रेकडाउन करके ऑक्सीजन, अ, बाई प्रोडक्ट बनाता है, इसी को कहते हैं फो-, ये फोटोलाइसिस, इसी को कहते हैं फोटोलाइसिस। तो समझ में आया? समझ में आ रहा है कि नहीं? चल अगला देखिए फटाफट, चौवालीस, चौवालीस, अगला देखिए पैंतालीस, पचास तो हो ही जाना चाहिए, सही बात।
यानी which of the following is excited molecule during photosynthesis, निम्न में से कौन उत्तेजित अणु है प्रकाश संश्लेषण में? बताइए कौन सा उत्तेजित अणु है प्रकाश संश्लेषण, यानी which of the following excited molecule during photosynthesis, बताइए फटाफट। 45 क्वेश्चन तो देखते ही समझ सकते हो भाई, बार बार हम बताए हैं क्वेश्चन पूछने का तरीका अलग हो सकता है स्टूडेंट। ये थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन में आपके दो पिगमेंट पाए जाते हैं, इसी को हम रिएक्शन सेंटर बोलते हैं, इसी को हम, इसी को हम रिएक्शन सेंटर बोलते हैं, है ना, रिएक्शन सेंटर। और इन्हीं का नाम क्या है, तो इसको हम पी 680, जिसको हम क्लोरोफिल ए बोलते हैं, और यहीं से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है जब सूर्य का प्रकाश होता है, पड़ता है इसके ऊपर। इसको भी हम पी सात सौ कहते हैं, और यह भी रिएक्शन सेंटर है जो कि फोटोसिंथे, ये फोटो सिस्टम फर्स्ट है। यहाँ भी क्लोरोफिल ए ही है, ये भी इलेक्ट्रॉन एक्साइट करता है। तो क्लोरोफिल ए ही ऐसा है जो बार-बार इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करता है, ठीक है। तो जब चीजों को कनेक्ट करवाओगे क्लास नोट्स से, तब बहुत अच्छे से चीजें हमेशा के लिए समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अगला देखिए, NADPH H plus is also called, इसको क्या कहते हैं? NADPH H plus is also called, इसको क्या कहते हैं बताइए, क्या कहते हैं? तो भैया ये क्या कर रहा है, ये रिडक्शन करा रहा है, ये रिडक्शन करा रहा है किसका, कार्बन डाइऑक्साइड का, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड के पावर को कम कर रहा है, है ना, रिड्यूस करा रहा है। तो इसका सही जवाब यही होगा, रिडक् क्या है, reducing power of carbon dioxide, इसी को रिडक्शन कहते हैं। और ये बना कहाँ से है, तो ये बना आपको मालूम है कि ये लाइट रिएक्शन के माध्यम से बना है, ठीक है, कहाँ पर, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन। और ये जो रिड्यूसिंग पावर कम कहाँ कर रहा है, स्ट्रोमा में कर रहा है, यानी कि डार्क रिएक्शन में कर रहा है। तो एकदम एनालिसिस जब ढंग से हो जाएगा तो आराम से आप, तो मुझे जहां तक लगता है कि आपको फर्क लग रहा होगा पहले और अब में, क्वेश्चन आप समझ पा रहे हो। सैतालीस, during splitting of water H plus is ultimately capture by, कितना अच्छा क्वेश्चन है कि जब H plus यानी कि बाय the way ये पिगमेंट है आपका, कौन सा, क्लोरोफिल ए, जिसका प्रकाश के तरंग दैर्ध्य को एब्जॉर्ब करने की क्षमता कितना है, पी छह सौ अस्सी।
तो ये काम ही जब ये इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर देगी तो इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाएगी, इलेक्ट्रॉन डेफिसिट हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन प्राप्त करने के लिए ये क्या करेगा, पानी को तोड़ेगा और तोड़ करके हमने अभी बताया कि तोड़ करके ये two H plus half oxygen release करेगा, तो ये H plus बन गया। तो आखिर में इस H plus को कौन कैप्चर करता है, तो NADP करता है और कैप्चर करके NADPH बनाता है। यही NADPH डार्क रिएक्शन यानी कि स्ट्रोमा में जाकर के फिर से यह कार्बन डाइऑक्साइड को कमजोर यानी उसके पावर को रिडक्शन करके ये क्या बनाता है, ग्लूकोज। चलिए बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है, मजा आ रही है कि नहीं आ रही है, फटाफट बताइए। चलिए हमें जहां तक लगता है आ ही रही होगी। एट द टाइम ऑफ, ये तो बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, आप में इतने नहीं आएंगे, ये काफी हाई लेवल के प्रश्न है। आप में मान के चलिए बहुत कठिन प्रश्न बना तो ऐसे ही बनेंगे। At the time of splitting which is initially capture, ये वही वाला क्वेश्चन है क्या, ये वही वाला क्वेश्चन है क्या? हाँ ये, अच्छा नहीं नहीं ये वो क्वेश्चन नहीं। H2O के विभाजन के समय जो शुरू में इलेक्ट्रॉन को पकड़ लेता है, शुरू में जो इलेक्ट्रॉन को पकड़ लेता है वो कौन है, यानी कि इनिशियली कैप्चर ऑफ इलेक्ट्रॉन कौन करता है? At the time of splitting of H2O, शुरू में ही, फिर से नहीं, इसका जवाब बदल जाएगा स्टूडेंट्स। इसका इनिशियली पूछा है तो इनिशियली ही आपका क्लोरोफिल हो जाएगा। जो सबसे शुरू में इलेक्ट्रॉन को पकड़ेगा, इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करेगा, वो ये होगा। क्या होगा? ये होगा, ठीक है। शुरू में जो आपका इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करेगा वो ये होगा, फिर जो बचेगा फिर तब वो जाएगा आपका कहां पर, एनएडीपी के पास, यानी क्लोरोफिल। इन दोनों क्वेश्चन में फर्क था। इन साइक्लिक, देखिए इन साइक्लिक क्या है, photophosphorylation which one of the, देखिए ध्यान से देखिए, जो साइक्लिक होता है और एक नॉन साइक्लिक होता है। तो जो साइक्लिक होगा, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन का मतलब क्या होगा, यानी कि चक्रीय रूप से प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी का निर्माण, ठीक। और ये हमेशा या तो या तो फोटो सिस्टम फर्स्ट में होगा हमेशा, जब हम हमेशा अगर 700 नैनोमीटर का प्रकाश देंगे तभी साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन होता है। और ये कहाँ होगा? पीएस फर्स्ट में, पीएस फर्स्ट में। और हमेशा यहाँ सिर्फ और सिर्फ एटीपी का निर्माण होगा, यहाँ सिर्फ और सिर्फ एटीपी का ही निर्माण होता है। और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में एटीपी का भी निर्माण होता है, एनएडीपीएच का निर्माण होता है और O2 का निर्माण होता है। तो नॉन साइक्लिक चूंकि होता पीएस फर्स्ट में है, यानी कि पीएस फर्स्ट कहाँ पाया जाएगा? तो फोटो, फोटो फास्फो, अ, क्या, हाँ, किसमें? अ, ये स्ट्रोमल लैमेली में पाया जाएगा, वहां होता है। नहीं तो जहां पर आपका पी सात सौ वेवलेंथ नैनोमीटर वाला प्रकाश जब गिरेगा वहां पर ही आपका, अ, क्या है, आपका ये पाया जाता है, ठीक है। अ, तो यहाँ एटीपी यानी साइक्लिक में आपका हमेशा एटीपी और साइक्लिक हमेशा पी सात सौ यानी कि फोटो सिस्टम फर्स्ट में, ठीक है, फोटो यानी कि क्लोरोफिल ए के फोटो सिस्टम फर्स्ट में ही साइक्लिक एटीपी का निर्माण होता है। और नॉन साइक्लिक में हमेशा याद रखिए एटीपी भी बनता है, ए, अ, एनएडीपीएच भी बनता है और ऑक्सीजन भी बनता है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, fixation of one carbon dioxide required, fixation of one carbon dioxide is required, बताइए कितना? तो हमेशा two N A D P H plus plus और थ्री एटीपी ऊर्जा चाहिए, और ये कल हम आपको रिएक्शन में बताएंगे, यानी कार्बन डाइऑक्साइड के फिक्सेशन के लिए ये चाहिए। तो चलिए आज का, अच्छा बताइए भावना जी, अच्छा ब-, अच्छा ये बताइए भावना जी, क्या पी सात सौ पाया जाता है डार्क रिएक्शन में? पी सात सौ मैंने पहले ही बोला था कि स्ट्रोमा में पिगमेंट नहीं होगा, जब वहां पर पिगमेंट ही नहीं होगा तो साइक्लिक नॉन साइक्लिक की बात ही अलग है। चलिए हम कल क्लास में इसका डिस्कस करेंगे आपका।
ठीक है, अगला देखिए, तो चलिए फिर चलते हैं एकदम बेहतरीन 50 क्वेश्चन, वो भी आपको हमने एकदम एनालिसिस के साथ करवाया, ठीक है। 50 क्वेश्चन, 3 एटीपी होगा, वेरी गुड, 3 एटीपी होगा। चलिए आगे, तो two N A D P H, H plus three ATP, एक कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करने में इतनी ऊर्जा आपकी खर्च होगी। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो कल आपकी 12 बजे वही पर्यावरण सामान्य, अ, अध्ययन की आपकी क्लास रहेगी और कल हम लोग फिर से 11 बजे आपकी प्राइवेट क्लास स्टार्ट करेंगे। जिन भी आप विद्यार्थियों को भरोसा जताइए, एकदम भरोसे के साथ, कोई भी संशय नहीं है। जिन्हें भी न्यू बैच लेना है बायो का, क्योंकि मानते हैं कि टीजीटी में सीट कम है, लेकिन एलटी में तो बल्क में आएगी, एलटी भी आएगी ही, ठीक है। और आपको पूरा बकायदे 6 महीने का समय मिलेगा एलटी में भरपूर तैयारी करने का, ठीक है। तो आराम से भरोसा दिखाइए और चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे, और पैनिक होने की जरूरत नहीं है। टीजीटी के एग्जाम की डेट 60 दिन पहले आएगी, ये जान लीजिए, यानी कि एग्जाम डेट के बाद कम से कम आपको 60 दिन का समय दिया जाएगा तैयारी के लिए। तो आराम से भरोसा जताइए, चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे में जो है हमसे जुड़ जाइए। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर, और जो है फिर मिलते हैं। अब तो हमारा ट्यूसडे से आपका डेली प्रैक्टिस हम रखेंगे बायो का, ज्यादा नहीं सही लेकिन 30 प्रश्न हम रोज कराएंगे, है ना। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर।